अस्सलाम वालेकुम students, welcome to Shah Grammar High School. प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी वेकेशंस बहुत अच्छे से इंजॉय कर रहे होंगे। प्यारे बच्चों, प्रीवियस वीडियो में मैंने आप लोगों से कहा था कि अपनी तबीयत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, अपनी खुराक का ख्याल रखें ताकि आप लोग वेकेशन एंजॉय कर सकें। अगर आप बीमार रहेंगे तो आप वेकेशन कैसे एंजॉय करेंगे? और मैं उम्मीद करती हूँ प्यारे बच्चों कि मेरे स्टूडेंट्स ने मेरी बात सुनकर अपनी तबीयत का ख्याल रखा होगा। चलिए बेटा, मैं उम्मीद करती हूँ वेकेशन एंजॉय कर रहे होंगे, लेकिन साथ ही साथ हमें थोड़ा सा पढ़ाई से भी कनेक्टेड रहना है। इन प्रीवियस वीडियो हमने क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व किया था वेकेशन असाइनमेंट का। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाएंगे, बट बिफोर that class मैं आज एक दफ़ा फिर रिमाइंड करा दूँ बेटा कि जिन बच्चों के पास असाइनमेंट नहीं है वो काइंडली अपना असाइनमेंट स्कूल से जाकर रिसीव कर लें ताकि आपको इसके असाइनमेंट के जो 50 मार्क्स है वो बआसानी मिल सके। इस असाइनमेंट्स के 50 मार्क्स आपके मिड टर्म और फाइनल एग्जाम्स में शामिल होंगे, जिससे कि आपके रिजल्ट परसेंटेज पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, अपग्रेडेशन होगी आपके रिजल्ट में। और जो बच्चों ने ये असाइनमेंट नहीं करते हैं बेटा, अगर आप नहीं करते हो तो इसके 50 मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे, उससे आपके रिजल्ट पे बहुत इफेक्ट पड़ेगा, बहुत डाउन हो जाएगा। सो काइंडली बेटा, जिन बच्चों ने ये असाइनमेंट नहीं किया है या नहीं रिसीव किया है तो काइंडली बेटा स्कूल से जाके अपने असाइनमेंट ले लें, और जिनके पास ऑलरेडी अवेलेबल है वो जल्दी से अपना असाइनमेंट और पेंसिल निकाल के अपने सामने रख लें, क्योंकि प्रीवियस वीडियो की तरह ये वाली वीडियो भी बहुत अच्छे से हम सॉल्व करेंगे सवाल अपने। चलें आज की वीडियो की जानिब चलते हैं। आज की वीडियो सब्जेक्ट Science से रिलेटेड है। मैं आपको क्लास थ्री का समर वेकेशन असाइनमेंट सॉल्व करवाऊंगी जो कि जून का असाइनमेंट है। इन प्रीवियस वीडियो हमने क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व किया था, जो question number one human sense से रिलेटेड था, जिसमें हमने नोज, ईयर, आइज, हैंड और टंग के बारे में पढ़ा। हमने पढ़ा बेटा कि नोज से हम स्मेल करते हैं, ईयर से हम हियरिंग करते हैं, आइज से हम देखते हैं, हैंड हमें टच करते हुए हेल्प करते हैं और टंग से हमें टेस्ट करने में मदद मिलती है। सो, हमने अब फाइव ह्यूमन सेंसेस के बारे में पढ़ा था। प्रीवियस वीडियो जिन बच्चों ने प्रीवियस वीडियो देखी होगी वो बहुत अच्छे से समझ गए हैं, और जिन्होंने नहीं देखी है तो बेटा आप लोग देख लें ताकि आपको वो समझ में आ जाए, और जिन बच्चों के पास असाइनमेंट नहीं है वो रिसीव कर लें ताकि ये सवाल सॉल्व करने में आसानी हो जाए। चलें अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। My next question number two topic study about bird से रिलेटेड है। बेटा जिस तरीके से हमने ह्यूमन सेंसेस के बारे में पढ़ा था कि ह्यूमंस की आईज, नोज, ईयर, बिल्कुल उसी तरीके के बर्ड्स के भी बॉडी पार्ट्स होते हैं जिनमें wings, thorn and feathers related है। अब बेटा हम बर्ड्स के रिलेटेड पढ़ने वाले हैं। बर्ड्स के बॉडी पार्ट्स की, बर्ड्स की विंग्स उसे हेल्प करते हैं फ्लाई में, थॉर्न्स उनके खाने में और भी लेग्स उनके बैठने में उनकी हेल्प करते हैं। सो, चलें move on to question number two. Question number two is circle the correct answer. आपसे करेक्ट आंसर को सर्कल करेंगे। Point number one, What do bird use to help them fly? Bird को फ्लाई करने में क्या हेल्प करता है क्लास थ्री? जल्दी से बताएं प्यारे बच्चों। वेरी गुड, लेग्स, फीदर और बीक्स। क्या हेल्प करता है? रिपीट करें आंसर। क्या उन्हें लेग्स हेल्प करती है, फीदर्स हेल्प करते हैं या बीक हेल्प करते हैं? वेरी गुड, क्लास थ्री स्टूडेंट्स ने सही जवाब दिया है कि फीदर्स मीन्स उनको फीदर्स हेल्प करता है फ्लाई करने में। Now point number two, which of the following birds does not fly? कौन सा बर्ड है जो फ्लाई नहीं करता? ओयल, कार्डिनल या पेंगुइन? क्लास थ्री जल्दी से जवाब दीजिए मुझे बेटा, कौन सा बर्ड है जो फ्लाई नहीं करता है? क्या ओयल फ्लाई करता है? Very good, yes miss, owl तो फ्लाई करता है। Now cardinal, क्या कार्डिनल फ्लाई करता है? नो मिस, कार्डिनल तो फ्लाई नहीं करता। Now next to penguin. So प्यारे बच्चों, क्या पेंगुइन फ्लाई करता है? नो मिस, पेंगुइन फ्लाई नहीं करता, बट कार्डिनल और ओवल तो फ्लाई करते हैं ना। वेरी गुड, तो हमें उस आंसर के ऊपर टिक करना है, उस आंसर के ऊपर सर्कल करना है क्लास, जिसमें बर्ड फ्लाई नहीं करता, जिसमें बर्ड फ्लाई नहीं करता, जबकि ओवल और कार्डिनल तो फ्लाई करते हैं, तो हम पेंगुइन को सर्कल करेंगे। Now point number three, what is the largest bird? दुनिया की सबसे लार्जेस्ट बर्ड कौन सी है क्लास? क्या ऑस्ट्रिच, ईगल और hen? What is the largest bird? Ostrich, an eagle और अ हेन? जल्दी से आपके सामने पिक्चर्स मौजूद है क्लास थ्री, जल्दी से मुझे आंसर दीजिए, कौन सा सबसे बड़ा परिंदा है? वेरी गुड, ऑस्ट्रिच। जल्दी से पॉइंट ए को, ऑस्ट्रिच को, ऑप्शन ए ऑस्ट्रिच को सर्कल कर लें बेटा। ओके, अब आप लोग अपने पॉइंट नंबर फोर की जानिब जाएंगे। Point number four is what is the smallest bird? Hmm, very good. अभी हम लोगों ने लार्जेस्ट बर्ड के बारे में पढ़ा, अब हम स्मॉलेस्ट बर्ड पढ़ेंगे। जल्दी से बताइए स्मॉलेस्ट बर्ड कौन सा है? वुडपेकर, ह्यूमिंग बर्ड या स्पैरो? क्लास थ्री मुझे आंसर दीजिए पॉइंट नंबर फोर का कि स्मॉलेस्ट बर्ड कौन सा है? वुडपेकर, ह्यूमिंग बर्ड या sparrow? Very good, humming bird, very good. Humming bird हमारा सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड है। Now point number five, the body of birds is covered with thorns, feathers, hairs. हमारी बॉडी के बर्ड, जो बर्ड्स की बॉडी है वो किससे कवर होती है बेटा? क्या वो थॉर्न से कवर होती है? क्या वो फीदर से कवर होती है? क्या वो हेयर से कवर होती है? जल्दी से किस किस बच्चे ने बर्ड्स की बॉडी को जो है ना हाथ लगाया है, टच किया है, उन्हें बहुत अच्छे से पता होगा बर्ड्स की बॉडी किससे कवर होती है। वेरी गुड, फीदर से कवर होती है। क्लास थ्री, आप तो बहुत इंटेलिजेंट है। क्लास थ्री, तो इस फाइव ऑप्शन में हम बी को सर्कल करेंगे, फीदर्स को।
मैं उम्मीद करती हूँ बेटा कि आपको आज का सवाल करने में मज़ा आया होगा और आपको पिछले सवाल में भी मज़ा आया होगा। इंशाअल्लाह मेरी आपसे मुलाकात अब नेक्स्ट वीडियो में होगी नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। जिन बच्चों के पास असाइनमेंट अवेलेबल है वो अपना असाइनमेंट संभाल के सॉल्व करें, ख़राब नहीं करेंगे, अच्छे से प्यारा सा असाइनमेंट सॉल्व करके टीचर को सबमिट कराएंगे। और जिन बच्चों के पास असाइनमेंट अवेलेबल नहीं है बेटा, आई रिपीट माई सेल्फ, वो अपना असाइनमेंट अपने टीचर से रिसीव कर लें ताकि आपको फिफ्टी मार्क्स भी मिल जाए और वीडियोस भी आसानी से समझ में आ जाए। चलिए बेटा, इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।